तो इस movie की शुरुआत iron man पार्ट वन के एंडिंग सीन के बाद से ही होती है, जहां पर टोनी सबको बता देता है कि मैं ही iron man हूँ। दूसरी तरफ रशिया में ये न्यूज़ देखते हुए एक बुजुर्ग इंसान की डेथ हो जाती है। इनका नाम था एंटन वेनको, जो कि टोनी के फादर हॉवर्ड स्टार्क के फ्रेंड और पार्टनर थे। इन्होंने टोनी के फादर के साथ मिलकर आर्क रिएक्टर बनाया था, लेकिन एंटन वेनको इस टेक्नोलॉजी को बुरे लोगों को बेचकर पैसा कमाना चाहते थे, लेकिन हॉवर्ड स्टार्क इसके खिलाफ थे और उन्होंने वेनको को जासूसी के इल्जाम में फंसाकर देश से निकलवा दिया और हॉवर्ड स्टार्क ने आर्क रिएक्टर को बनाने का क्रेडिट ले लिया। इसके बाद एंटन वेनको की पूरी लाइफ बहुत मुश्किलों में गुजरी। इसकी वजह से वो शराबी बन गया और ज्यादातर बीमार ही रहता था। एंटन वेनको का एक बेटा है जिसका नाम है आइवन वेनको। ये भी अपने फादर की तरह एक साइंटिस्ट है, लेकिन इसके साथ साथ ये एक क्रिमिनल भी है और ये दोनों ही अपनी बर्बादी के लिए स्टार्क फैमिली को जिम्मेदार मानते हैं। अपने फादर की डेथ के बाद आइवन ने कसम खा ली कि अब वो इसका बदला टोनी स्टार्क से लेगा। इसके बाद उसने अपने फादर के दिए हुए डिजाइन से एक आर्क रिएक्टर बनाया और उस आर्क रिएक्टर से चलने वाला एक सूट भी बनाया। दूसरी तरफ हमें दिखाया जाता है कि गवर्नमेंट टोनी स्टार्क के उस iron man वाले सूट को एक खतरा मानती है और टोनी को उस सूट को मिलिट्री को सौंपने को भी बोला जाता है, पर टोनी अपना वो सूट सरकार को बेचने से मना कर देता है। इसके बाद हमें दिखाया जाता है कि उस iron man सूट को बार बार यूज करने की वजह से टोनी की चेस्ट में जो आर्क रिएक्टर है वो उसकी बॉडी में पॉइजन फैला रहा है, जिससे उसकी हालत दिन ब दिन खराब होती जा रही है। इससे उसका बिहेवियर भी चेंज होता जा रहा है। इस वजह से वो अपनी असिस्टेंट पेपर पॉट्स को अपनी कंपनी का ओनर बना देता है और अपने लिए एक न्यू असिस्टेंट रख लेता है जिसका नाम होता है नताशा रोमानॉफ। एक दिन जब टोनी एक कार रेसिंग कंपटीशन में पार्टिसिपेट करता है तो तभी वहां पर आइवन वैन को आकर टोनी पर अटैक कर देता है। उसने अपना वो न्यू सूट भी पहना हुआ था। तभी टोनी भी फौरन अपना iron man वाला सूट पहनकर उससे फाइट करता है और उसे इजीली हरा देता है। इसके बाद पुलिस आकर उसे अरेस्ट कर लेती है। इसके बाद टोनी वैनको से मिलने जेल में जाता है और उसे चिढ़ाते हुए गलती से उसके आर्क रिएक्टर और सूट की कमियों और उन्हें सुधारने के तरीके भी बता देता है। दूसरी तरफ हमें दिखाया जाता है कि जस्टिन हैमर नाम का एक आदमी जो कि स्टार्क इंडस्ट्रीज का कॉम्पिटिटर होता है, वो वैनको के इस काम से बहुत खुश होता है और उसे मरा हुआ साबित करके उस जेल से निकलवा लेता है और उसे खुद अपनी कंपनी में रख लेता है ताकि वो उसकी हेल्प से iron man जैसा सूट बना सके और उन सूट्स को गवर्नमेंट को बेच सके। दूसरी तरफ हम देखते हैं कि टोनी अपने बर्थडे के दिन अपना आर्मर पहनकर शराब के नशे में बहुत तमाशा करता है। टोनी को रोकने के लिए उसका फ्रेंड जेम्स रोडीज टोनी का एक पुराना आर्मर पहनकर उससे फाइट करने लगता है और टोनी को शांत करके उस आर्मर के साथ वहां से चला जाता है। दरअसल टोनी ने ही रोडीज को अपना वो आर्मर यूज करने के लिए अलाउ कर रखा था।
रोडीज मिलिट्री में काम करता था, जिसकी वजह से इनडायरेक्टली गवर्नमेंट को भी टोनी का आर्मर मिल ही गया था। गवर्नमेंट रोडीज के इस आर्मर को जस्टिन हैमर से अपग्रेड करवा लेती है। इसके बाद से ये आर्मर वॉर मशीन के नाम से जाना जाता है। इसके बाद निक फ्यूरी टोनी के पास आकर उसे बताते हैं कि वो टोनी की न्यू असिस्टेंट असल में शील्ड के लिए काम करती है और शील्ड ने ही उसे टोनी पर नजर रखने के लिए भेजा था, क्योंकि टोनी उल्टी सीधी हरकतें कर रहा था। वो टोनी को आर्क रिएक्टर से फैलने वाले पॉइजन से भी बचाना चाहते थे, इसलिए वो टोनी को उसके फादर का पुराना सामान देते हैं, जिसमें टोनी के फादर की एक वीडियो भी थी, जिसे देखकर टोनी समझ जाता है कि वो किस तरह से अपने आर्क रिएक्टर को सुधार सकता है। इसके बाद टोनी वो स्पेशल एलिमेंट बना लेता है, जिसे अपने आर्क रिएक्टर पर यूज करने पर वो परफेक्ट बन जाता है। इस तरह से टोनी को आर्क रिएक्टर से फैलने वाले पॉइजन से छुटकारा मिल जाता है। नेक्स्ट सीन में हमें दिखाया जाता है कि वैनको ने अपने आर्क रिएक्टर को और भी इम्प्रूव कर लिया होता है और वो एक और एडवांस आर्मर भी बनाता है। इसके बाद वो टोनी को कॉल करके धमकी भी देता है। दूसरी तरफ हमें दिखाया जाता है कि जस्टिन हैमर अपने न्यू रोबोट्स और रोडीज का अपग्रेडेड आर्मर सबके सामने इंट्रोड्यूस करता है, लेकिन तभी वहां पर टोनी आकर जस्टिन से इस सब के बारे में पूछताछ करने लगता है। फिर हम देखते हैं कि वैनको उन सभी रोबोट्स और रोडीज के आर्मर को हैक करके टोनी पर हमला करवाने लगता है, लेकिन तभी टोनी इन रोबोट्स को वहां लोगों से दूर ले जाकर उन्हें डिस्ट्रॉय करने लगता है। इस इंसिडेंट के बाद जस्टिन हैमर को अरेस्ट कर लिया जाता है। दूसरी तरफ नताशा रोमनॉफ वैनको को पकड़ने के लिए जाती है, लेकिन वैनको वहां से भाग चुका होता है। इसके बाद नताशा रोडीज के आर्मर को ठीक कर देती है। फिर टोनी और रोडीज मिलकर उन रोबोट्स और वैनको से फाइट करके उन्हें हरा देते हैं। इस फाइट के एंड में वैनको टोनी को मारने के चक्कर में उन सभी रोबोट्स और खुद को ब्लास्ट कर लेता है। इससे टोनी तो बच जाता है, लेकिन वैनको मारा जाता है। movie के एंड में हमें दिखाया जाता है कि निक फ्यूरी अवेंजर्स इनिशिएटिव के बारे में टोनी से बात करते हैं और कहते हैं कि टोनी अभी इसके लिए रेडी नहीं है, क्योंकि उसका बिहेवियर अभी ठीक नहीं है। फिलहाल उसे शील्ड का बस एक सलाहकार बनाया जाता है और इसी के साथ ही movie एंड हो जाती है।